बिजनेस पर्सन की tax return file करने के लिए FBR ने एक बहुत ही कंसाइज सा फॉर्म दिया हुआ है, जिसकी मदद से आप बहुत आसानी से इसको फाइल कर लेंगे। आपने जाना है डेक्लेरेशन के टैब पर, फिर यहाँ से आपने simplified return for traders classic view ये वाला फॉर्म लेना है। यहाँ से अपना पीरियड चूज़ करना है, जैसे कि 2022, और बस इसी एक सिंपल फॉर्म को फिल करके आप अपने कंप्लीट income tax return को वो फाइल कर पाओगे। अब यहाँ से मजीद आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि हमने tax return की तमाम कैटेगरीज के लिए एक comprehensive income tax master course design किया है, जिसमें आपको A to Z from start to finish in depth knowledge provide किया जाएगा। तो कोर्स को अवेल करने के लिए नीचे दिए हुए लिंक को क्लिक करें एंड फॉर्म सबमिट कर दें। इस कोर्स की डिटेल्स के लिए वेबसाइट और यूट्यूब वीडियो के लिंक्स भी नीचे मौजूद हैं, वहाँ डिटेल्स देख कर भी फॉर्म सबमिट किया जा सकता है। अस्सलाम वालेकुम and welcome to another video. दोस्तों, इस वीडियो में आप ट्रेड बिजनेस, Shopkeepers और वो तमाम बिजनेस पर्सन जिनका सालाना टर्नओवर 1 करोड़ रुपए से कम है, उनकी income tax return 2022 file करने के बारे में जानोगे। Income Tax फाइल करने से पहले आपको जो डॉक्यूमेंट्स चाहिए होंगे उनकी डिटेल आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, इसको लाजमी देखें, लिंक नीचे वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। तो रिटर्न फाइल करने के लिए चलिए सिंपल आपने अपने IRIS में लॉगिन कर लेना है अपने CNIC और पासवर्ड के साथ, और यहाँ पे आके आपने सबसे पहले अपनी एक पिन जनरेट कर लेनी है, क्योंकि पिन जनरेट करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि बाद में आपको फॉर्म क्लोज करके वर्किंग रोक के यहाँ के पिन जनरेट नहीं करनी पड़ेगी। यहाँ पे कोई भी 4 इंचों की पिन जनरेट कर लें आप और यहाँ से इसे ओके कर दें, पिन बन जाएगी आपकी। तो रिटर्न शुरू करने के लिए आपने सबसे पहले ये डेक्लेरेशन के टैब पे जाना है और यहाँ से ये जो सिंप्लीफाइड रिटर्न वाला फॉर्म है Traders के लिए, ये FBR ने एक बहुत ही कमाल का फॉर्म दे दिया है, सब कुछ समराइज़ करके इसने इसी के अंदर रख दिया है। तो अब ये बहुत ही आसान हो गया है, इसको ले लेना आपने। यहाँ पे आके अपने पीरियड चूज़ करना है, जैसे 2022 चल रहा है तो इसको लेंगे हम, यहाँ से इसे सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे दो चीज़ें आपका ख्याल रखना आपने। पहली बात ये कि अगर तो आप ये दूसरे साल कर रहे हो, तीसरे साल कर रहे हो, तो जैसे ही आप यहाँ पे आओगे तो यहाँ से आपने ये इंपोर्ट प्रीवियस रिटर्न का बटन दबा देना है। इसका बेनिफिट क्या होगा ये मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। दूसरी बात ये, अगर आप पहली दफ़ा ये फाइल कर रहे हैं तो जस्ट आपने जो आपके करंट ईयर्स की वैल्यूज़ होगी उसको यहाँ पर डिक्लेयर करना है। सेकंड, आपने यहाँ पे अपनी पर्सनल वेल्थ स्टेटमेंट डिक्लेयर करनी होगी। सबसे पहले आपने बताना होता है कि आपने एक फाइनेंशियल ईयर में कितना बिजनेस टर्नओवर कमाया है। बिजनेस टर्नओवर वो होता है जो एक साल में आप एक्सपेंसेस, अपने खर्चे, अपने Income सब कुछ मिला के जो एक अमाउंट कमाते हो उसको कहते हैं बिजनेस टर्नओवर। तो मिसाल के तौर पर मैं ये कह देता हूँ मैंने 65 लाख कमाया, क्योंकि ये रिटर्न उन लोगों के लिए है जिनका टर्नओवर 1 करोड़ से कम है। 65 लाख कमाया है तो उसको यहाँ से मैं कर देता हूँ कैलकुलेट, ये कैलकुलेट हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे आ जाता है ये ओपनिंग स्टॉक। अब ओपनिंग स्टॉक क्या होता है? ओपनिंग स्टॉक कहते हैं फाइनेंशियल ईयर के शुरू में आपके पास कितना स्टॉक पड़ा है, रॉ मटेरियल कितना पड़ा है, कितनी सेलेबल चीज़ें पड़ी हैं, उनके टोटल अमाउंट का जो ओपनिंग स्टॉक होता है या उनके टोटल अमाउंट का जो टोटल होता है, टोटल फिगर होगी, वो आपका ओपनिंग स्टॉक होगा। तो क्योंकि अगर आप पिछले साल में फाइल कर रहे हो तो जो आपका क्लोजिंग बैलेंस रहा होगा पिछले साल का, जो आपने क्लोजिंग बैलेंस डिक्लेयर किया होगा वो इस साल आपने ओपनिंग स्टॉक बना देना। लेकिन अगर आप फ्रेश कर रहे हो तो फिर आप यहाँ पे ज़ीरो लिख दोगे।
उसके बाद आ जाता है आपकी परचेजेस। परचेजेस से मुराद यानी ये टर्नओवर कमाने के लिए आपने एक साल में कितनी नई चीज़ें खरीदी, रॉ मटेरियल कितना ख़रीदा, उसकी अमाउंट। तो मिसाल के तौर पर मैं कह देता हूँ मैंने 35 लाख रुपए की जो है वो परचेजेस की हैं इस साल। इसके बाद आ जाता है ये अदर डायरेक्ट एक्सपेंसेस, या इसको हम इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस भी कहते हैं। दो किस्म के एक्सपेंसेस होते हैं, एक होते हैं डायरेक्ट, एक होता है इनडायरेक्ट। जो डायरेक्ट एक्सपेंसेस होता है उसमें आ जाता है आपके लेबर की सैलरी, आपके लेबर के एक्सपेंसेस, रॉ मटेरियल, उस पर पे किया गया कमीशन, ये सब आ जाते हैं आपके डायरेक्ट एक्सपेंसेस में। और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में क्या आते हैं, इसमें आते हैं आपकी प्रॉपर्टीज़ या ऑफिसेज के रेंट्स वगैरह, उनकी मेंटेनेंस पर किया जाने वाला ख़र्चा, स्टाफ की सैलरी के एक्सपेंसेस, तमाम यूटिलिटी बिल्स, आपके बिजनेस की मार्केटिंग कॉस्ट, उन पे लगने वाले एडवर्टाइजिंग कॉस्ट वगैरह, ये सब आ जाते हैं इनडायरेक्ट या अदर डायरेक्ट एक्सपेंसेस में। तो इस पर आपने जितना खर्चा किया होगा अपना, वो आप यहाँ पे लिख देंगे। मैं मिसाल के तौर पर कह देता हूँ जी मेरा 15 लाख लगा है इस पर, इसको मैं करूँगा कैलकुलेट। अब नेक्स्ट आ गया आपका क्लोजिंग स्टॉक। जैसे मैंने पहले बताया क्लोजिंग स्टॉक कहते हैं आपके पूरे साल के एंड पे, यानी 30 जून को, एवरी ईयर 30 जून को जो आपके पास अमाउंट बाकी बच जाएगी, जो रॉ मटेरियल बच जाएगा, जितनी अमाउंट की चीज़ें बच जाएंगी, वो सबको टोटल करके उसकी एक अमाउंट लेनी है आपने, उसको आपने यहाँ पे बता देना। तो मैं कह देता हूँ मेरा यह है 10 लाख रुपये का ये क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है। अभी देखिए हमने जो बताया था टर्नओवर वो था 65 लाख, और कॉस्ट ऑफ सेल्स ये सारी निकालने के बाद अपने पास जो नेट प्रॉफिट बच रहा है वो बच रहा है 25 लाख रुपए। इसमें आपका जो क्लोजिंग बैलेंस होता है ये ऐड हो जाता है। अब नेक्स्ट यहाँ पे देखें तो आपके पास है प्रॉफिट एंड लॉस एक्सपेंसेस, यानी जो एक्सपेंसेस आपके डायरेक्ट और इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में नहीं आएंगे और ये टर्नओवर कमाने के लिए जो आप एक्सपेंसेस करते हो उनकी अमाउंट आप यहाँ पे लिख सकते हो, और वो एक्सपेंसेस भी होंगे आपके जो वो आपके नेट प्रॉफिट में से माइनस हो जाएंगे। जैसे हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो ये देखिए 5 लाख हमने ये लिखा, इसमें से 5 लाख माइनस हो गया। नेक्स्ट आ जाता है आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल, और यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बिल आ जाएंगे, चाहे वो एक है चाहे दो हैं तीन है, जितने भी आपके नाम पे होंगे वो सब आप यहाँ पे लिखोगे। वापडा है, लेस्को है, जो भी आपका रेलिवेंट होगा आप उसका नाम लिख देंगे या इलेक्ट्रिसिटी लिख देंगे, वो सब यहाँ पे आ जाएगा। इसको आप ओके करोगे। यहाँ पे आप मिसाल के तौर पर डिक्लेयर कर देते हो अभी 1,90,000 रुपये के मेरे एक्सपेंसेस थे बिजली के, वो आपने बता दिए। अगर आपके पास एक से ज़्यादा बिल हैं, 10 बिल हैं, ये प्लस वाला आइकन दबाते जाएँ, बिल्स को ऐड करते जाएँ। उसके बाद आपका आ जाता है टैक्स ऑलरेडी पेड, यानी वो टैक्सीज या वो एक्सपेंसेस जो आपने ये टर्नओवर कमाने में ऑलरेडी पे किए हुए हैं, तो उनमें आपका टेलीफोन आ जाता है क्योंकि ये एक एडवांस टैक्स की सूरत में होता है, पहले ही काट लेते हैं। और कुछ अदर टैक्सेस होंगे जो भी आपने अदर पे किए होंगे इसके अलावा, वो सारे इसमें आ जाएंगे। तो मोबाइल ऐड करने के लिए आपने प्लस वाला आइकन दबा के ऊपर अपना नंबर लिख देना है, जो भी आपका मोबाइल नंबर होगा या आपके फ़ोन का नंबर होगा कोई भी, वो आप यहाँ पर लिख के नीचे लिख दोगे जैज़ है, कोई भी नंबर, कोई भी कंपनी हो सकती है, वो लिख के यहाँ पे आप लिख दोगे वो आपका कितना होगा। मिसाल के तौर पर आपका 39,000 का ये भी हो गया, इसको यहाँ से हमने कैलकुलेट किया। अदर में देख लेते हैं, अदर में क्या आता है जी, आप कह लें जी 75,500 के मेरे कुछ अदर इसके अलावा भी टैक्सेस मैंने पे किए हैं पूरे साल में, जो टेलीफोन के अलावा है, लेकिन डायरेक्ट यानी एडवांस टैक्सेस हैं या डायरेक्ट टैक्सेस जो आपको पड़ते हैं वो होंगे यहाँ पे। तो ये होगी सारी कैलकुलेशन आपके बिजनेस का टर्नओवर कमाने के लिए आपने कितना सेल किया, कितना परचेज़ किया, क्या आपने एक्सपेंसेस किए, कौन से टैक्सेस पे किए। ये एक सिंपल सा फॉर्म उन्होंने इसीलिए डिज़ाइन किया ताकि आपके लिए आसानी हो जाए, आप लोग टैक्स पे करें, आप लोग अपनी जो रिटर्न्स हैं उनको सबमिट करें। ऐसा नहीं है कि आप सोचें भी हमें सबमिट करना पड़ेगा तो नुकसान होगा, नुकसान कोई नहीं होता। टैक्स फाइलर बनने का हमेशा आपको फ़ायदा ही होगा, नुकसान आपको कभी नहीं होगा। ये सब करने के बाद अब आपने यहाँ से एक वैल्यू को नोट करना है, वो है ये। और उससे पहले जैसे मैंने आपको बताया था कि इस बटन के बारे में बताऊंगा, तो इंपोर्ट प्रीवियस रिटर्न का जैसे ही हम बटन दबाते हैं यहाँ से, ये देखें तो इसका बेनिफिट क्या होगा जी, इसका बेनिफिट होगा यहाँ पे कुछ वैल्यूज़ आपकी आ जाएंगी अगर आपने पिछले साल के रिटर्न फाइल की होगी। अगर यहाँ पे नहीं आएंगी तो ये वेल्थ स्टेटमेंट में जैसे ही आप एसेट्स में जाओगे अपने पर्सनल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ बताने के लिए, तो यहाँ पे देखें ये पिछली वैल्यूज़ ऑटोमेटिक आ रही हैं। तो इसको आपने जस्ट अपने करंट ईयर के साथ में रिप्लेस करना होगा, इसलिए वो बटन इंपॉर्टेंट होता है। आप दबा लें, आपको अंदाज़ा हो जाता है कि पिछली वैल्यूज़ कौन सी है। सिंपली मैं यहाँ इसको डिलीट कर देता हूँ तो आपको फ्रेश चीज़ करके दिखाऊँ सारी। इसके बाद रिकन्सिलेशन में भी होता है ये, और ये क्योंकि नेट एसेट्स प्रीवियस ईयर वाले हैं, ये यहाँ पे स्टैंड बाई रहेंगे। आपने इसको इग्नोर कर देना, अगर पहली दफ़ा कर रहे हो आप इसको डिलीट करेंगे तो वो डिलीट हो जाएगा। अगर आपने पिछले साल फाइल की थी रिटर्न तो ये यहाँ पे आपको खड़ा वैसे ही नजर आएगा, आप इसको ना छेड़ें, बिल्कुल भी ना छेड़ें, क्योंकि ये प्रीवियस ईयर का आपको बता रहा है कि पिछले साल आपके इतने एसेट्स थे और इस साल आपके जितने भी होंगे वो इसके साथ आप उसको मल्टीप्लाई या जमा नफ़ी होते रहेंगे। वो कैसे होंगे वो मैं बताता हूँ। तो चलिए पहले हम पर्सनल एक्सपेंसेस डिक्लेयर करते हैं। यहाँ पे पर्सनल एक्सपेंसेस में आ जाएगा भी अगर आपका घर रेंट का है, आप रेंट पे रहते हो तो एक साल में आप उसका कितना रेंट पे करते हो। मिसाल के तौर पर अगर 12,000 रेंट भी हो तो 2,40,000 24,000, 2,40,000 तो आपका रेंट हो गया सीधा। फिर उसके बाद आपकी व्हीकल मेंटेनेंस को रखी है आपने, बाईसाइकिल, मोटरसाइकिल, कार कुछ भी, उसकी मेंटेनेंस पे कितना खर्चा आता है आप वो बता दोगे। फिर ट्रैवलिंग पे आपने एक साल में कितना खर्चा किया है आप वो बता दोगे। फिर इलेक्ट्रिसिटी पे कितना खर्चा किया आपने एक साल में आप वो बता दोगे, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी पे घर पे जितना भी आपका बिल आएगा उसको आप टोटल करोगे, टोटल करके आप उसको यहाँ पे डिक्लेयर कर दोगे। फिर घर के वाटर पे आपका कितना खर्चा आया है वो बताओगे। फिर गैस पे आपका कितना खर्चा आया है वो बताओगे। ये सब वैल्यू मैं डमीज दे रहा हूँ लेकिन आपको बताने के लिए कि आप यहाँ पे क्या क्या डिक्लेयर करेंगे। फिर इसके बाद आपके टेलीफोन, मोबाइल वगैरह पे कितना एक साल में खर्चा आता है तो आप वो बता दोगे। फिर आपने एसेट्स कोई लिए हुए हैं, कोई इंश्योरेंस ली हुई है आपने, तो उसका एक साल में आप कितना पे करते हो तो आप यहाँ पे वो बता देंगे। फिर आ जाएगा मेडिकल। मेडिकल तो एक साल में बंदा बहुत ज़्यादा पे करता है तो ज़्यादा इसका खर्चा आपका हमेशा ज़्यादा होगा। एजुकेशन पे आपने कितना लगाया अपने अपने बच्चों के, तो वो जितना बनता होगा आप वो बता दोगे यहाँ पे। फिर क्लब, ये अमूमन कोई ख़ास नहीं होता, फंक्शन गैदरिंग भी ज़रूरी नहीं इतना। डोनेशन अगर आपने एक साल में किसी कंपनी को किया है, किसी अदारे को किया है, तो वो आपने कितना किया है आप वो बता दोगे यहाँ पे। फिर इन सब एक्सपेंसेस के अलावा भी अगर आपका कोई एक्सपेंस बचता है तो वो अदर पर्सनल एक्सपेंसेस में आ जाएगा, जो यहाँ पे मेंशन नहीं है, उसको टोटल करके जितना भी बनता होगा वो आप यहाँ पे डिक्लेयर कर दोगे। अभी देखें तो ये 8,92,000 हो गया आपका एक्सपेंस। चलिए आप चलते हैं आपके पर्सनल एसेट्स एंड लाइबिलिटीज़ की तरफ। यहाँ पे पहले ऐड है एग्रीकल्चर प्रॉपर्टी का, अगर आपके नाम पे कोई है तो ये प्लस वाला आइकन दबाएं, यहाँ पे उस प्रॉपर्टी का एड्रेस दें, नीचे कंटेंट लिखें वो कितने मरले का है। यहाँ पे एक सेल बनेगा उसमें ये वैल्यू डिक्लेयर कर दें। फिर आपकी कमर्शियल इंडस्ट्री को रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी घर वगैरह आपके नाम पे है तो वो कितना है, और याद रखिए कि वो नॉन बिजनेस होना चाहिए, तो उसकी क्या मालियत है। इसी तरह प्लस वाला आइकन दबाएंगे, प्रॉपर्टी का एड्रेस बताएंगे, नीचे लिखेंगे 5, 10, 50 मरले कितने हैं, उसको लिख के आप यहाँ पे डिक्लेयर कर देंगे। फिर बिजनेस कैपिटल, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। बिजनेस कैपिटल का मतलब है आपने जो ये बिज़नेस रन किया हुआ है यहाँ पे, इसका इतना टर्नओवर आपने कमाया एक साल में, और अगर आप ये पहले साल डिक्लेयर कर रहे हैं तो इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए आपने कितना पैसा लगाया था वो पैसा आप लिखेंगे यहाँ पे। उसको डिक्लेयर करने के लिए प्लस वाला आइकन दबाओगे, यहाँ पे अपना बिजनेस नाम लिख दोगे, जैसे फ़र्ज़ कर लें स्काई केबल्स ले लें, इसको ओके करें। यहाँ पे आप लिख दोगे आपने कितना लगाया था, आपने 35 लाख रुपया लगाया था। कोई भी अमाउंट जो आपकी रियल वैल्यू होगी आपने यहाँ पे वो वाली वैल्यू लेनी है। ये कर दिया हमने। अच्छा, उसके बाद इक्विपमेंट नॉन बिजनेस पड़ा कोई घर पे तो उसकी अमाउंट यहाँ पे आ जाएगी। घर पे आपके जानवर हैं जो नॉन बिजनेस है वो आ जाएगी। और यहाँ पे आपने अपना अकाउंट या आपने बॉन्ड लिए हुए हैं या आपने कोई डिपॉजिट किया हुआ है नेशनल सेविंग्स में, तो उसका अकाउंट नंबर आएगा सबसे ऊपर, अकाउंट नंबर आ जाएगा। अकाउंट नंबर के बाद नीचे आप लिख लोगे कि वो आपकी सेविंग अकाउंट है, कौन सा अकाउंट है, किस बैंक में है, वो सारी डिटेल लिख के ओके करें। और यहाँ पे आपने 30 जून का बैलेंस लिखना है उस अकाउंट में जितना भी आपका बैलेंस होगा 30 जून को एवरी ईयर। फिर नीचे आ जाता है अगर आपने किसी से लोन लिया हुआ है बैंक से तो वो एक साल में आप कितना पे करते हो तो वो आप यहाँ पे लिखोगे। सेम अकाउंट नंबर लिखेंगे जिस अकाउंट के थ्रू पे करते हो, वो सेविंग है करंट है वो लिखोगे। इसी तरह से सेल बनेगा, उसमें उसकी एक साल में आप जितना पे कर चुके हो यानी इस साल कितना किया है वो लिखोगे। नेक्स्ट ईयर पिछले वाले में नया वाला ऐड करके वो यहाँ पे लिख देंगे। इसी तरह से चलता जाएगा जब तक आपका वो पूरा डेबिट ख़त्म नहीं हो जाता, पूरा लोन ख़त्म नहीं हो जाता। फिर आपका मोटर व्हीकल है, कार मोटरसाइकिल कुछ भी है, नॉन बिजनेस होनी चाहिए वो, उसको आप यहाँ पे डिक्लेयर करोगे। मिसाल के तौर पर यहाँ पे आप लिखोगे उसका नंबर, नीचे आप लिखोगे CD70, यहाँ से करेंगे ओके, और यहाँ पे आप उसकी प्राइस लिख दोगे जितने पे आपने इस साल अगर आपने परचेज़ की है तो कितने पे ली है, वो जो आपकी रसीद थी वो कितने की थी, उस हिसाब से आप लिख दोगे। मिसाल के तौर पर हमने ये 75,000 लिख दिया। फिर नेक्स्ट आ जाता है आपका प्रीशियस पोजेशन, यानी आपके पास गोल्ड चांदी वगैरह का कोई ऑर्नामेंट्स पड़े हैं घर पे तो उसकी अमाउंट क्या है वो आप लिख सकते हो। या आप खाली यहाँ पे ये भी लिख सकते हो कि मेरे पास 4 तोला पड़ा है, 5 तोला पड़ा है, उसकी अमाउंट आप ना भी लिखना चाहो तो ना लिखो, लेकिन डिक्लेयर करना चाहो तो कर सकते हो, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप उसकी अमाउंट भी लाजमी लिखें, दोनों सूरतों में ये ठीक है। फिर हाउस होल्ड इफेक्ट, यानी घर पे जितने भी आपकी चीज़ें पड़ी हैं उसकी भी ज़ाहिर बात अमाउंट होती है, मार्केट वैल्यू होती है, वो कितनी है तो वो आप लिख दोगे यहाँ पे।
फिर उसके बाद आपके पर्सनल आइटम्स जो आपके पर्सनल हैं, आपके लिए जो चीज़ें, आपके मोबाइल, लैपटॉप्स, आपके गैजेट्स वगैरह, या इतनी, या इसको कोई इतना ख़ास डिफाइन नहीं किया हुआ, ये पर्सनल आइटम के हेड में आप कुछ भी आपका जो पर्सनल चीज़ हो वो लिख सकते हैं। तो उसको हम यहाँ पर लिख कर देते हैं, अभी इतनी है। फिर आपका कैश नॉन बिजनेस आ जाता है, यानी 30 जून तक आपके पास जितना बैलेंस था, आपके कैश इन हैंड था, वो कितना था, वो हमने यहाँ पे लिख दिया। ये सारी अमाउंट्स लिखने के बाद नेक्स्ट दो इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं। एक होती है एनी अदर एसेट, यानी इसके अलावा कोई एसेट है तो वो यहाँ पे आप लिख दोगे, प्लस वाला आइकन दबाओगे, यहाँ पे डिक्लेयर कर दोगे। फिर है एसेट्स इन अदर्स नेम, यानी आपने अपने रिश्तेदार, अपने भाई बहन, माँ बाप, किसी के नाम पे कोई प्रॉपर्टी, कोई चीज़ ली हुई है, कोई एसेट लिया हुआ है, उसको आप यहाँ पे डिक्लेयर करोगे, उसको लिखोगे नाम कहाँ पे है, जगह क्या है, कितनी है, वो लिखने के बाद इसी तरह सेल बनेगा, उसकी टोटल अमाउंट यहाँ पे डिक्लेयर कर दें। फिर इसके बाद नीचे आ जाता है ये आपने जो किसी को देना होता है, यानी मार्केट से आपने कोई उधार लिया होगा किसी से, अब आपने उसको वापस करना है। मिसाल के तौर पर आपने 10 लाख रुपए उधार लिया था किसी से, तो इसी साल लिया आपने 10 लाख रुपए और उसमें से आपने 1 लाख रुपए पे कर दिया, तो बाकी बचा 9 लाख। अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर आप उसका नाम लिखोगे जिस बंदे से आपने लिया, टोटल लिखोगे आपने 10 लाख लिया है, यहाँ पे इसको करोगे ओके, और इस साल जितना आपने पे कर दिया उसको यहाँ पे आप मेंशन कर दोगे, 1 लाख पे कर दिया, बाकी रह गया 9 लाख रुपये। ये करने के बाद हम करेंगे इसको यहाँ से कैलकुलेट, तो ये देखें ये अपना टोटल नेट एसेट्स आपके आगे इस साल के, यानी जिस साल आप फाइल कर रहे हैं। अब हमने करना है इसको रिकनसाइल, एक्सपेंसेस एंड एसेट्स को रिकनसाइल पे चलते हैं, और यहाँ पे आके आपने ये जो income declare as per return subject to normal tax, इसमें आपने ये वैल्यू लेनी है, ये 2 लाख वाली वैल्यू को करेंगे आप यहाँ से कॉपी, रिकनसाइल में आएंगे, यहाँ पे आके इसको करेंगे पेस्ट और यहाँ से कर देंगे कैलकुलेट। कैलकुलेट करने के बाद देखें तो अपने पास अभी 25,66,234 रुपये ये हमारे पास एक्स्ट्रा आ रहे हैं। अब हमने इसको रिकनसाइल करना है, बैलेंस करना है। बैलेंस करने के लिए, बैलेंस करने से पहले यहाँ पे 2-3 हेड हैं वो आप लाजमी जान लें, जिनमें एक है ये फॉरेन रिमिटेंस, यानी अगर आपको बाहर से कोई पैसा भेजता है तो वो इस खाने में आएगी। आपको इस साल में कोई विरासती जायदाद मिली है, दुकान, घर, मकान, कुछ भी, उसकी वैल्यू जितनी होगी वो इस हेड में आएगी। फिर अगर किसी ने आपको कोई गिफ्ट किया है, मोबाइल गिफ्ट किया है, बाइक गिफ्ट किया है, प्लॉट गिफ्ट किया है, कुछ भी हो सकता है, वो डिफाइन नहीं है, जस्ट वो गिफ्ट होना चाहिए, उसकी अमाउंट आप यहाँ पे लिख देंगे। फिर यह है gain on disposal of assets excluding capital gain on immovable property, यानी मकान, ऐसी प्रॉपर्टी जो इमूवेबल है उसको छोड़ के जो गेन हुआ है आपको, यानी मूवेबल प्रॉपर्टीज़ के अगेंस्ट, वो आप यहाँ पे लिखेंगे। इसकी मिसाल मैं हमेशा ये देता होता हूँ कि मिसाल के तौर पर आपने एक गाड़ी ली थी, उस गाड़ी ने आपको 15 लाख की ली आपने, और फिर आपने अगले साल उसको 16 लाख में बेच दिया, तो 1 लाख रुपए का आपको हो गया गेन। वो गेन आप लिख दोगे 1 लाख रुपया यहाँ पे, इस गेन वाले हेड में 1 लाख रुपया। लेकिन जो बाकी 15 लाख था वो भी तो आपके पास आया है ना, आपके अकाउंट में आया है, आपकी पॉकेट में आया है, तो उसको आपने यहाँ पे एडजस्ट करना है। वो आपके पास अकाउंट की सूरत में है, प्रॉपर्टी की सूरत, आपने उससे प्रॉपर्टी ले ली है, घर ले लिया है, बिजनेस कैपिटल में लगा दिया उसको, क्या किया है उसका वो आपने यहाँ पे डिफाइन करना है, या उसको आपने कैश इन हैंड में रखा है तो वो 15 लाख को आपने यहाँ पर एडजस्ट करना है।
इसके बाद फिर आपने वापस चलना होता है रिकनसाइल पे। अभी यहाँ नीचे देखो तो ये अपने पास अनरिकनसाइल्ड अमाउंट बहुत ज़्यादा आ रही है। इसका मतलब ये है कि मैंने जो आपको सारी चीज़ें बताई हैं ये झूठी हैं, एक फ़र्ज़ी बता रहा हूँ ना आपको सारा। जब आप अपनी ये वैल्यूज़ बिल्कुल कंप्लीट करेंगे, बिल्कुल ठीक करेंगे, तो यहाँ पे वैल्यूज़ का फ़र्क मैक्सिमम कोई 1 लाख 2 लाख माइनस प्लस में हो सकता है, जिसको आप आसानी से अपने एक्सपेंसेस बढ़ा के या अपने एसेट्स कम ज़्यादा करके बैलेंस कर सकते हो। तो अभी हम इसको बैलेंस कैसे करेंगे, आपने पर्सनल एक्सपेंसेस में जाना और यहाँ पे जो रियल वैल्यू होगी आपकी, मिसाल के तौर पर ये है, ये देखिए 15 लाख मैंने किया है, 1.5 लाख रुपए किया है। तो यहाँ पे जैसे मैं वापस आया तो ये देखिए ये माइनस में चला गया, कितना सारा फ़र्क पड़ गया। अभी ये माइनस 8,83,000 माइनस में दे रहा है। माइनस का मतलब है भी अभी हमने 8,83,000 के हिसाब से इसको मज़ीद बढ़ाना है अपने एसेट्स को। अभी 8 लाख में से अगर मैं एक पहले था इसके साथ 9 कर देता हूँ, इसको 9 लाख इतना कर देता हूँ, यानी 8 लाख डायरेक्ट यहाँ पे बढ़ा दिया, तो ये देखें सिर्फ 83,000 रुपये का फ़र्क रह गया। अभी 83,766 इसको हम यहाँ पे ऐड कर देते हैं इसके साथ। ये देखते रहिएगा, बाद में फिर क्वेश्चन करती हैं आप, समझ में नहीं आती आपको। 75,000 ये जमा 83,776 कितना हो गया, 1,58,776। इसको मैंने लिया यहाँ पे और मैंने अपने मोटर बाइक में बता दो, आप यहाँ पे इसको हाउस होल्ड में बता दो, पर्सनल आइटम बता दो, किसी में भी बता दो, लेकिन इसको यहाँ पे एडजस्ट करना होता है लाजमी। इसी तरह से ना आपने कम ज़्यादा करके चीज़ों को देखना होता है भी ये बढ़ रही हैं कम हो रही हैं। समटाइम्स वैल्यू ऐसी आती है भी हमें नहीं पता चलता, क्योंकि हमने इतनी सारी कैलकुलेशंस की होती हैं भी कौन कहाँ पे ज़्यादा हो रहा है, एसेट्स में ज़्यादा हो रहा है या पर्सनल एक्सपेंसेस में ज़्यादा हो रहा है। तो जैसे ही हम कम ज़्यादा करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने रिजल्ट आ जाएगा। तो हमेशा यही पॉलिसी है भी हमेशा आपने अपने एक्सपेंसेस और एसेट्स को बैलेंस करके एकदम बिल्कुल एक्यूरेट वैल्यूज़ दो, तो फिर यहाँ पे ये इतना मसला नहीं आता। हमने किया इसको कैलकुलेट तो ये यहाँ पे ज़ीरो हो गया। इसका क्या मतलब है, अपने एक्सपेंसेस, अपने एसेट्स एंड अपने रिकन्सिलेशन डन होगी पूरी। ये सब करने के बाद आपने आपका जो Tax होता है, जो आपके टोटल अमाउंट के अगेंस्ट पे करना होता है आपने, जैसे यहाँ पे 1,90,000 रुपये बना है, इसका आपने चालान बनाना होता है एडमिटेड income tax का। वो किस तरह से बनता है उसके लिए वीडियो भी बनाई हुई है, लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आप वो भी देख लीजिएगा, बड़ी आसानी से बन जाएगा। वो आपने बनाना है। और ये Tax कैलकुलेट होता है किस तरह से है, इस तरह से देखें तो ये मैंने आपके सामने एक स्क्रीन दी है जिसमें ये 4 नंबर पे स्लैब है, जहां आपकी Income होगी 12 लाख रुपए से ज़्यादा और 24 लाख रुपए से कम, तो 70,000 रुपये तो आपको डेफिनेटली पड़ेगा और 15% पड़ेगा आपको उस अमाउंट का जो 12 लाख रुपए से ऊपर है। और जब आप इसकी कैलकुलेशन करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये बिल्कुल एक्यूरेट आ रहा है। तो इसका आपने चालान बना के पे करना है। उस पे करने के बाद आप पेमेंट के सेक्शन में आएंगे, यहाँ पे प्लस वाला बटन दबाएंगे, यहाँ पे वो रिसिप्ट नंबर या वो जो CPR number देते हैं वो एंटर करके यहाँ से सर्च करेंगे तो वो नीचे शो हो जाएगा। इसको सिलेक्ट करके इसके साथ अटैच कर दें।
उसके बाद आपने चलना है वेरिफिकेशन के टैब पे, वो आपने वेरीफाई पिन करना है। उसके बाद आपने इसको एक दफ़ा सेव कर लेना है और यहाँ से आपने इसको सबमिट कर देना है। जैसे ही आप उसको सबमिट करोगे तो आप आ जाओगे वापस अपने इस डैशबोर्ड पे और यहाँ पे आके आपको आपकी जो 2022 की रिटर्न है वो सबमिटेड नज़र आने लगेगी। तो मज़ीद के क्वेश्चन रह गए हो आपका तो आप हमारे फेसबुक इंस्टाग्राम पेजेस पे पूछ लें आके। तो वो जो कोर्स मैंने आपको बताया था वो भी आप लाजमी लीजिएगा, क्योंकि उसमें नॉर्मल रिटर्न में सारी चीज़ों का दिखाया एक एक हेड को। ये तो नॉर्मल रिटर्न है कम 1 करोड़ से कम वाला, उसमें 1 करोड़ से ज़्यादा वालों के लिए भी पूरा डिफाइन किया हुआ है कि आप किस तरह से करोगे, कौन सी वैल्यू लेनी है, कौन सी नहीं लेनी, कहाँ से पे टैक्स देना है, कहाँ पे टैक्स छोड़ना है, ये सारी चीज़ें उस कोर्स में डिफाइन की हुई है पूरे डिटेल के साथ और बहुत लेंथी कोर्स है वो। तो अब आप अगर सैलरी रिटर्न के बारे में जानना चाहते हैं तो आप लेफ्ट वाली वीडियो देखो, और अगर आप ये जानना चाहते हो कि आप अपना एडमिटेड Income Tax चालान किस तरह बनाओगे तो राइट वाली वीडियो देखो। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।